Hello friends, welcome to SF education current affair through MCQs की सीरीज़ में आज हम फ़र्स्ट ऑफ नवंबर के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे और इस न्यू मंथ की स्टार्टिंग काफ़ी अच्छे जोश से और अपने भरपूर मेहनत से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो इसको अच्छे तरीके से अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि इस हफ्ते और इस पूरे मंथ में आपको अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करनी है, एक अच्छा तरीके से मोटिवेशन मोटिवेट होके, ठीक है, सारे एमसीक्यूज़ को अच्छे तरीके से पूरे फॉलो करना है और अच्छे से अच्छा स्कोर लाने की कोशिश करना ताकि आपका जो, जो भी आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वो एग्ज़ाम आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए मार्किंग स्कीम को देखते हैं और फटाक से एमसीक्यूज़ को स्टार्ट करते हैं। मार्किंग स्कीम में आपका ये है कि आपको छः या छः से ज़्यादा क्वेश्चन करेक्ट करना है ताकि आप एक सेफ जोन पे रहें और आपको एक गुड परफॉर्मेंस लाने में आपको वो मदद कर सके। ठीक है, जिन बच्चों का आठ से दस में स्कोर आता है उनको काफ़ी अच्छा बेस्ट इवैल्यूएशन देखा जाता है, मतलब उनकी स्टडी काफ़ी अच्छे से चल रही है। और जो बच्चे छः से आठ देखे जाते हैं मतलब ये है कि वहाँ पर गुड परफॉर्मेंस होता है कि आप एटलीस्ट एक उस पोजीशन पर है जहाँ पर ना आपको बहुत ज़्यादा आगे जाने की ज़रूरत है ना बहुत ज़्यादा नीचे जाने की ज़रूरत है। ठीक है, बस आपको अपनी पोजीशन सस्टेन रखना है। जिन बच्चों का छः से कम स्कोर आता है तो वहाँ थोड़ा सा ध्यान से रीडिंग करिए, ध्यान से थोड़ा सा क्वेश्चन स्टेटमेंट को पढ़िए कि क्या पता आपकी स्टेटमेंट ना पढ़ने के कारण और स्टेटमेंट में थोड़ी सी बहुत कन्फ्यूजन होने के कारण वो क्वेश्चन गलत हो गया हो, तो अपनी जो क्लैरिटी है उसको दिमाग में अच्छे तरीके से रखिए। ठीक है, और जिन बच्चों का चार से कम स्कोर आता है, दो से कम स्कोर आता है, तो कोशिश करिए कि वहाँ पर रिवाइज जरूर ज़्यादा से ज़्यादा करिए ताकि आपका स्कोर धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। ठीक है, चलिए आज के पहले क्वेश्चन पर चलते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement with respect to annual status of education report 2020। तो अभी एशर की रिपोर्ट 2020 पब्लिश हुई है, आपको बताना है कि इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है, it is a nation wide survey of urban education and learning outcomes, कि एक नेशन वाइड सर्वे है जो अर्बन एजुकेशन और लर्निंग आउटकम्स के लिए किया गया है। ठीक है, एशर जो 2020 है ये first ever phone based Esher survey है कि इस साल का जो एशर सर्वे मतलब जो annual status of education report 2020 publish की गई है, ये पहला ऐसा सर्वे है जिसको फ़ोन बेस्ड मतलब फ़ोन से इस सर्वे को कंप्लीट किया गया है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? First only, second only, one and two and option D none of the above. ठीक है, वीडियो को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए और फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे, बहुत समय मत दीजिएगा। ठीक है, चलो होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा, देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। देखो सबसे पहले ये जो फर्स्ट स्टेटमेंट है कि एक नेशन वाइड सर्वे है of urban education and learning outcomes का, यहाँ तक ये नेशन वाइड सर्वे है बिल्कुल करेक्ट है, but it is not for urban education, it is for the rural education. ठीक है, तो ये याद रखिएगा ये रूरल के लिए ना कि अर्बन के लिए, तो पहली स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाती है। सेकंड, क्या ये फर्स्ट ऐसा फ़ोन बेस्ड सर्वे है कि पहली बार ऐसे इस तरीके से काम किया गया? तो यस, ये पहली बार ऐसा फ़ोन बेस्ड ऐसा सर्वे किया गया है, तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, राइट आंसर आपको ऑप्शन बी हो जाता है। तो याद रखना राइट आंसर ऑप्शन बी है। कुछ और चीज़ें समझ लेते हैं। सबसे पहले कि ये जो नेशन वाइड सर्वे किया गया है, ठीक है, ये जो सर्वे जो एशर रिपोर्ट पब्लिश करते हैं 2020, तो इस रिपोर्ट को आखिर पब्लिश कौन करता है? तो ये जो एनजीओ, एक एनजीओ है प्रथम एनजीओ, ठीक है, नाम रखना प्रथम नाम है एनजीओ का, पिछले पंद्रह सालों से यही एशर की रिपोर्ट पब्लिश करती जा रही है और इसमें काफ़ी अच्छा उनको सक्सेस मिलती जा रही है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
और ये इसमें जो सेंसस यूज़ किया जाता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो एसर की रिपोर्ट पब्लिश होती है इसमें किस, कौन सा सेंसस कंसिडर किया जाता है, तो इसमें 2011 का जो सेंसस है उसके अकॉर्डिंग ही इसमें रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है, ठीक है। कुछ और चीज़ें इसके बारे में समझ लेते हैं। देखिए जो ये रिपोर्ट पब्लिश की गई है इस साल, इसमें जो 5.3% और रूरल चिल्ड्रन है जिनकी एज 6 से 10 साल की बात देखी गई है कि उनमें ये देखा गया है कि इन बच्चों का एनरोलमेंट हुआ ही नहीं है स्कूल में, ठीक है। मतलब 5.3% जो चिल्ड्रन है उनका एनरोलमेंट स्कूल में हुआ ही नहीं है। और इसके अलावा अगर देखा जाए, कंपेरिजन किया जाता है 2020 का 2018 से, तो 2018 में केवल 1.8% ऐसे चिल्ड्रन थे जिनका एनरोलमेंट नहीं हुआ था और 2020 में 5.3%। तो ये काफ़ी ज़्यादा गैप बढ़ गया है, तो इसको गैप को जल्दी से जल्दी क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, ठीक है। और अराउंड 20% ऑफ रूरल चिल्ड्रन जो हैं did not have text book at home by September. अभी तक ये भी देखा गया सितंबर तक 20% ऐसे रूरल चिल्ड्रन हैं जिनके पास टेक्स्ट बुक ही नहीं है, ठीक है। और जो 70% रूरल चिल्ड्रन है उनके पास तो लर्निंग एक्टिविटी बहुत कम है, और उनमें से देखो 70% में बहुत कम है और 70% में से केवल 11% ऐसे हैं जिनके पास ऑनलाइन क्लासेस जो रिसीव कर पा रहे हैं। उसके अलावा no one has, no one any children who, who can able to attend the online classes, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं आप लोग कितने ज़्यादा एक, एक सक्षम है जिनके पास अगर जिनको ये सभी करंट अफेयर की आपको ऑनलाइन मिल रहे हैं, तो ठीक है। तो कोशिश करिए इसका अच्छे तरीके से उपयोग करिए, ठीक है। और लेस देन 36% ऑफ रूरल चिल्ड्रन है वो रिसीव कर चुके हैं लर्निंग मटेरियल्स और एक्टिविटी फ्रॉम द स्कूल से। और ऑलमोस्ट अगर 75% देखा जाए school interaction was by WhatsApp, तो काफ़ी 75% तो व्हाट्सएप से हो रहा है। मतलब अगर आपके पास कनेक्टिविटी नहीं है इंटरनेट की, अगर बैटरी अच्छी नहीं चल रही है आपके मोबाइल की, या फिर आपके पास आपके घर में इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है कि आपको सारी चीज़ें व्हाट्सएप पे ही रिसीव हो रही है and not any other sources और not any other platform, so you can not able to attend all the things, ठीक है। तो वहाँ पे आपको सारी चीज़ें नहीं मिल पाएंगी। तो इन सभी ये सारे कुछ इसके सेटबैक्स हैं जो इसको कंप्लीट करना है, ठीक है। चलिए ये थे इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है arrange the following countries from east to west. देखिए ये सारी कंट्रीज अभी रिसेंटली न्यूज़ में थी, इसीलिए आपको बताना है कि इन कंट्रीज़ का जियोग्राफिकल लोकेशन आपसे पूछा जा सकता है। तो बताइए इनमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में कौन सी कंट्रीज सही जमी हुई हैं, ठीक है। फर्स्ट है France, second Spain, third Germany and fourth Finland. आपके ऑप्शन है option A 4312, option B 2314, option C 4132 and option D 1234, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कर लीजिए और आंसर दीजिए की कोशिश करिएगा और अपना कमेंट बॉक्स में आंसर जल्दी से जल्दी दीजिएगा, ठीक है। मैं सभी कमेंट देखता जाऊंगा। चलिए होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देख लीजिए सबसे पहले आप अपने दिमाग में मैप को तैयार करिए कि ईस्ट टू वेस्ट आपको कंट्रीज़ जमानी है, ठीक है। और ये कंट्रीज़ कहाँ की हैं तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ये जो आपकी आर्कटिक आर्कटिक ओशन है, ठीक है, जो नॉर्थ आपका नॉर्थ आपका अटलांटिक ओशन है, वहाँ पे जो सारी कंट्रीज आपकी ये सारी फॉल करती हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि सबसे पहले इनकी लोकेशन कहाँ है, तभी आप इसको जमा पाएंगे। अब देख लो, सबसे पहले देखो, सबसे पहले यहाँ पे फिनलैंड आता है, उसके बाद आप देखोगे तो यहाँ पे जर्मनी, फिर फ्रांस और फिर स्पेन, ठीक है। तो पहले फिनलैंड, फिर जर्मनी, फिर फ्रांस और फिर आपका स्पेन, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये सबसे पहले कौन था, सबसे पहले फिनलैंड था, फिर था जर्मनी, फिर फ्रांस और फिर स्पेन, मतलब four three one two right answer आपका ऑप्शन ए हो जाता है। तो कोशिश करिए, ठीक है, मैप को अपने दिमाग में रखने की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is और are correct with respect to Kumhar Shashaktikaran Yojana. तो कुम्हार सशक्तिकरण योजना अभी रिसेंटली न्यूज़ में थी, तो आपको बताना इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है, its main aim to strengthen and improve the living of potters in the country by making them self reliant, कि इसका एम यही है कि स्ट्रेंथन करना, मजबूती मजबूती प्रदान करना और इम्प्रूव करना जो पॉटर्स की लाइफ होती है कंट्री के अंदर, और उनको सेल्फ रिलायंट मतलब आत्मनिर्भर बनाने के लिए, ठीक है। सेकंड है आपकी it is an initiative of the Khadi and village industry commission, कि ये जो इनिशिएटिव है कुम्हार सशक्तिकरण योजना का, ये Khadi and village industry commission के द्वारा लिया गया है, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करके आंसर दीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन है आपके, option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. चलिए आंसर दीजिए। ओके, होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। सबसे पहले देखिए इजी स्टेटमेंट को समझते हैं, कुम्हार सशक्तिकरण योजना, देखो यहाँ पे सेल्फ रिलायंट दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्ट्रेंथन और इम्प्रूव करना है पॉटर्स की लाइफ को, उसी के लिए ये योजना लेके आई गई है, तो बिल्कुल करेक्ट है। और सेकंड है, क्या ये जो इनिशिएटिव है ये Khadi and village industry commission का है, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। ये जो इनिशिएटिव है ये Khadi and village industries commission का ही है, तो राइट आंसर आपको ऑप्शन सी हो जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा कुम्हार सशक्तिकरण योजना कुछ इंपॉर्टेंट सशक्त करने के लिए, एम्पावरमेंट करने के लिए लिखने को आता है, तो आप वहाँ पे इस स्कीम के बारे में ज़रूर वहाँ पे निर्भर करेगा, ठीक है। मतलब वहाँ पे इसको ज़रूर कोट कर दीजिएगा। और इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स है वो आप देख ले थोड़ा सा, कि प्रोवाइड करना पॉटर्स को मॉडर्न इक्विपमेंट एंड ट्रेनिंग, ताकि रिकनेक्ट की जा सके उनको सोसाइटी और उनके आर्ट को भी क्या किया जा सके, रिवाइव किया जा सके, ठीक है। तो इसमें ये जो कुम्हार सशक्तिकरण योजना है इसमें नए नए मॉडर्न इक्विपमेंट लाए जाएंगे, ताकि जो पॉटर्स है वो जिस तरीके के जो बर्तन बनाते हैं, जो यूटेंसिल्स बनाते हैं, उनका अच्छे तरीके से उपयोग करके अच्छे यूटेंसिल्स, अच्छे यूटेंसिल्स बना सकें, ठीक है। यूटेंसिल मतलब बर्तन होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, recently India signed basic exchange and cooperation agreement with which of the following country. तो अभी रिसेंटली ने, सॉरी रिसेंटली इंडिया ने बीका, जिसको basic exchange and cooperation agreement कहते हैं, ये साइन किया है। तो आपको बताना है ये किस कंट्री के साथ इंडिया ने इसको साइन किया है। फर्स्ट है USA, second Russia, third Brazil and D Sri Lanka. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, then we will discuss.
ओके, चलो होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा, ठीक है। और ज़्यादा समय लगा आपको किसी चीज़ सोचने के लिए तो आप वीडियो को पॉज कर लीजिए करिए, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा समय नहीं होता है, ठीक है। तो जो बीका है जिसको basic exchange and cooperation agreement कहते हैं, ये अभी रिसेंटली इंडिया ने यूएसए के साइन साइन किया है। तो राइट आंसर आपको ऑप्शन ए हो जाता है, right answer will be A, ठीक है। कुछ और चीज़ें इसके बारे में समझ लेते हैं कि जो बीका है ये हेल्प करेगा इंडिया को ताकि real time access American geo spatial intelligence से प्राप्त कर सके, जो हेल्प करेगा इन्हेंस करने में इंडिया की एक्यूरेसी ऑफ ऑटोमेटेड सिस्टम और जो वेपन्स हैं like missiles and arm drones, ठीक है। तो जो रियल टाइम एक्सेस जहाँ पे आपको अपनी पूरी जो, जो भी वेपन्स हैं, जो मिसाइल्स पहुँचाना है, वहाँ पे जो बेसिक एक्सचेंज कोऑपरेशन एग्रीमेंट है ये यहाँ पे हेल्प करेगा, ठीक है। इसके अलावा जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है पेपर में आपसे कि रिगार्डिंग मतलब एक्सेप्ट बी का, इसके अलावा कौन-कौन से और एग्रीमेंट है जो इंडिया और यूएसए के बीच में, तो एक लेमोआ करके एग्रीमेंट है और दूसरा कॉम कैसा, ठीक है। कॉम कैसा, लेमोआ, दोनों क्या फुल फॉर्म मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे अभी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है। दो स्टेटमेंट है, बताना है इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जिसको ई ओ एस फर्स्ट कहा जाता है, is intended for application in preventing illegal mining, कि इसका जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स होते हैं इनका जो इंटेंडेड होते हैं ये, ठीक है, ये एप्लीकेशन ये जो होते हैं किसके लिए, प्रिवेंट करने के लिए इनलीगल माइंस में, ठीक है। तो फॉर एप्लीकेशन, ठीक है, जो एप्लीकेशन है प्रिवेंटिंग इनलीगल माइनिंग, तो इनलीगल माइनिंग के अंदर प्रिवेंशन करने के लिए ये जो एप्लीकेशंस लगाए जाते हैं। सेकेंड है India's polar satellite launch vehicle जिसको पी एस एल वी कहा जाता है, ये फर्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल है, ये पहली जनरेशन का लॉन्च व्हीकल है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलिए होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा, देख लेते हैं राइट आंसर क्या है, ठीक है। सबसे पहले देखिए जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, क्या ये एप्लीकेशन है जो प्रिवेंट करेगा इनलीगल माइनिंग के लिए? देखिए इनलीगल माइनिंग के लिए तो हमारी कंट्री में बहुत सारे सोर्स हैं, इसके लिए अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट इसका उपयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। तो ये आपका किस किस चीज़ों के भी डिपार्टमेंट में यूज़ होगा, तो ये जो एप्लीकेशन है ये आपका जो आपकी जो जो आपका मतलब किसानी है, ठीक है, किसान के क्षेत्र में, मतलब जहाँ पे किसानों को कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ चाहिए वहाँ पे इसका उपयोग किया जाएगा, कुछ अदर एप्लीकेशन सोर्सेज में इसका उपयोग किया जाएगा, तो वहाँ पे इसको यूज़ किया जाएगा, ना कि इनलीगल माइनिंग में, ठीक है। और पी एस एल वी क्या ये फर्स्ट जनरेशन का लॉन्च व्हीकल है? देखिए ये गलत है, it is not a first generation, it is a third generation, ठीक है, ये थर्ड जनरेशन का लॉन्च व्हीकल है, ठीक है, याद रखिएगा। तो दोनों स्टेटमेंट आपकी क्या है, यहाँ पे आपसे करेक्ट पूछा था, करेक्ट मतलब डी, दोनों स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
कुछ और चीज़ थोड़ा जाने के पहले समझ लीजिए, फिर इसके ख़त्म करते हैं कि सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपसे पूछी जा सकती है कि इसरो के द्वारा इंक्लूड की गई सैटेलाइट्स जो हैं, ठीक है, जिनको पी एस एल वी के जरिए लॉन्च किए जाते हैं, तो वो कौन-कौन से हो सकते हैं जो आपके अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स होते हैं। तो ये आपका, अ, रिसोर्स सेट जिसको two, two A, Cartosat one two two A two B, RISAT one and two and ocean sat two, mega Tropic SARAL and SCATSAT one, INSAT three D R, three D etcetera, ठीक है। तो ये कुछ सैटेलाइट्स हैं जो आपके अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स है। आप चाहो तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और रख सकते हो अपने याद करने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज़ और देख लीजिए, उसके बाद क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। ये जो एप्लीकेशन है जो अभी हम डिस्कस किया था, ये देखो जैसे मैंने आपको बताया ना, खेती किसानी के लिए मतलब फॉरेस्ट्री हो गया, ठीक है, एग्रीकल्चर के फील्ड में हो गया, डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, तो यहाँ पे इसका यूज़ होता है, ना कि इनलीगल माइनिंग में। तो क्वेश्चन और स्टेटमेंट को बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। दो स्टेटमेंट है, बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है India has not sign the regional comprehensive economic partnership, की इंडिया ने आरसीईपी को अभी तक साइन नहीं किया है। सेकंड है Quad is an informal group of countries located around the Indian Ocean, कि जो क्वाड है ये एक इनफॉर्मल ग्रुप है जहाँ पे कंट्री, जो कंट्रीज इंडियन ओशन में लोकेट करती हैं वो क्वाड का पार्ट हैं। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं। चलो होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा, देख लीजिए राइट आंसर क्या है। सबसे पहले क्या इंडिया आरसीईपी का पार्ट नहीं है? अगर आपको याद हो तो 2019 में काफ़ी बड़ी, अ, एक स्टेटमेंट आई थी कि नरेंद्र मोदी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने आरसीईपी को साइन करने से मना कर दिया था। तो इसलिए क्या है कि क्यों, क्योंकि क्या साइन किया था, अगर हम आरसीईपी को साइन करते हैं इसका मतलब क्या है कि हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का पार्ट हो जाएंगे और वहाँ पर यह प्रॉब्लम होगी कि जो बाहर की कंपनीज है वो अपना सामान क्या करने लगेगी, इंडिया में डंप करने लगेंगी। उससे प्रॉब्लम क्या होगी कि हमारे जैसे अगर एग्रीकल्चर फील्ड की बात करते हैं एग्जांपल के तौर पे, तो अगर ऑस्ट्रेलिया में काफ़ी ज़्यादा दूध का उत्पादन होता है, अगर वो हमारे यहाँ पे अपना जो अपना मटेरियल यहाँ पे प्रोवाइड कराने लगेंगे तो जो हमारे यहाँ के जो फार्मर्स हैं, ठीक है, उनके, उनकी जो इम्पो-, जो मतलब दूध का जो उत्पादन करते हैं वो धीरे-धीरे कम होने लगेगा, ठीक है। उससे क्या होगा, क्योंकि उनके जो वो अपना ट्रेड करेंगे उसमें कोई, ए, कोई भी ड्यूटी नहीं लगेगी, तो उससे प्रॉब्लम जनरेट होने लगेगी। तो अगर इंडिया अभी आरसीईपी का पार्ट बनता तो उस समय काफ़ी ख़राब होता, ठीक है। और ये काफ़ी अच्छा स्टेटमेंट था नरेंद्र मोदी जी का कि उन्होंने इसका पार्ट नहीं थे, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। और सेकंड, क्या क्वाड एक इनफॉर्मल ग्रुप है? Yes, Quad is an informal group, but क्या ये लोकेट करता है ओनली इंडियन ओशन में? तो देखिए ये गलत है। इंडियन ओशन की जो कंट्री है वो क्वाड का मेंबर नहीं है, ठीक है। अगर आपको पता है कि क्वाड में कौन-कौन सी कंट्री हैं तो आप देख सकते हैं कि ये इंडियन ओशन में नहीं होगा, क्योंकि क्वाड में जो मेंबर हैं वो यूएसए है, जापान है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया। तो यूएसए और जापान दोनों इंडियन ओशन में लोकेट नहीं करते हैं। सेकंड स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाती है, राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। कुछ और चीज़ें समझ लेते हैं कि आरसीईपी जो है उसके अंदर जो है वो आपकी दस आसियान कंट्रीज आती हैं, जिसमें Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम, ये दस कंट्रीज़ आती हैं। और इसके अलावा इंडिया के निकल जाने के बाद जो पांच कंट्री बचती हैं, क्योंकि ये पहले टेन प्लस सिक्स मतलब आसियान और सिक्स का जो पार्ट था उसके बाद ये टेन प्लस फाइव मतलब अब इसमें आज की डेट में पंद्रह कंट्रीज़ हैं, ना कि सोलह कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंडिया के निकल जाने के बाद ऑस्ट्रेलिया, चाइना, जापान, न्यूजीलैंड और साउथ कोरिया, ये कंट्रीज़ इसके और अदर पार्टनर हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement regarding the International Financial Service Centre IFSC के ऊपर दो स्टेटमेंट है, बताना कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। फर्स्ट है an IFSC caters to customers outside the jurisdiction of the domestic economy, कि जो आईएफएससी होता है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर होता है, ये कस्टमर को हेल्प करता है outside the jurisdiction of the domestic economy, कि डोमेस्टिक इकोनॉमी से बाहर जाकर ये उसके मतलब उसके जुरिस्डिक्शन से बाहर जाके क्या करता है, कस्टमर की हेल्प करता है, उनको काफ़ी काफ़ी ज़्यादा फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कराता है। सेकंड है India's first IFSC is being set up in GIFT City in Gujarat, कि इंडिया का पहला आईएफएससी जो है उसको गिफ्ट सिटी गुजरात के अंदर इस्टेब्लिश किया गया है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो आईएफएससी को देख लेते हैं कि आईएफएससी जो है इसको ये क्या ये डोमेस्टिक इकोनॉमी के बाहर जाके काम करता है। देखिए अगर ये ऐसा नहीं होता तो इसके बारे में स्टेटमेंट ही बनाई नहीं जाती, ठीक है। तो कोशिश करिए बहुत ध्यान से पढ़ने की, जो आईएफएससी है वो डोमेस्टिक इकोनॉमी के बाहर जाकर ही कस्टमर को हेल्प करता है। तो पहले स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। शायद आपको लिखा जा सके कि IFSC caters IFE does not caters the customers outside, तो वहाँ पे अगर ये डज नॉट लिख के आएगा तो ये स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाएगी, ठीक है। और क्या इसका जो पहला आईएफएससी है इसको सेटअप किया जा रहा है गुजरात के अंदर, ये भी करेक्ट है। राइट आंसर आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, C will be the right answer, ठीक है। तो इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी मैंने आपको बता दिया हूँ कि जो फाइनेंस मिनिस्टर थे, ठीक है, आप कुछ और चीज़ समझ लेते हैं। जो फाइनेंस मिनिस्टर थे उन्होंने अनाउंस किया था यूनियन बजट 2015 में कि इंडिया का पहला आईएफएससी है इसको गिफ्ट सिटी गुजरात के अंदर इस्टेब्लिश किया जाएगा, ठीक है। तो इसके बारे में कुछ चीज़ें इसको याद रखिएगा और रेस्ट ऑफ द थिंग जो आपको इंपॉर्टेंट थी वो हमने क्वेश्चन में डिस्कस कर ली है, ठीक है। चाहो तो आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके और भी यहाँ पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है who will be appointed as the country's next chief information commissioner in October 2020, कि किसको कंट्री का न्यू चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर 2020, अ, मतलब अक्टूबर में बनाया जाएगा। फर्स्ट है Dinesh Bhatia, second Yashvardhan Kumar Sinha, third Kishan Dhan, Kishan Dhan Deval and fourth है आपका अनुमला गीतेश शर्मा, ठीक है। तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए इस तरीके के क्वेश्चन आपसे जो स्टेट पीएससी होते हैं, ठीक है, एसएससी के एग्जाम होते हैं, वहाँ पे आपसे पूछ लिया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है कि अभी जो न्यू सीआईसी जो चुने जाएँगे, ठीक है, जो चुने गए हैं सारी, वो यशवर्धन कुमार सिन्हा जी हैं, ठीक है। तो राइट सॉरी राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी नहीं है, ठीक है, एक सेकेंड। चलिए यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ना कि ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए तो ये इसके बारे में इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मर इंडियन फॉरेन सर्विस में, इंडियन फॉरेन सर्विस में काम कर चुके हैं, ठीक है, और इंडिया के लिए जो इंडियन हाई कमिश्नर यूके और श्रीलंका में भी रह चुके हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Microsoft has announce a collaboration with which of the following to skill more than one lakh underserved women in India over the next ten month. कि माइक्रोसॉफ्ट ने अभी अनाउंस किया है कि वो कोलैबोरेशन करेगा किस के साथ, जो आपके ऑप्शन दिए हैं, ताकि उनको एक लाख अंडरसर्व्ड वुमेन जो हैं वो इंडिया के अंदर जो नेक्स्ट दस मंथ से काम कर रही हैं उनको और अच्छी स्किल्स प्रोवाइड कराई जा सके, ठीक है। तो फर्स्ट है ministry of skill development entrepreneurship, second national skill development agency, third national skill development corporation and fourth Indus foundation. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए और फिर हम डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन थ्री, ऑप्शन थ्री मतलब C will be your right answer कि नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के साथ माइक्रोसॉफ्ट ने अभी अनाउंस किया है कि वो उसके साथ कोलैबोरेशन करेगा और at least skill more than provide कराएगा एक लाख अंडर सर्व्ड वुमेन को जो पिछले दस मंथ से इंडिया के अंदर काम कर रही हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। अगर आपको वुमेन के कुछ डेवलपमेंट के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए कुछ लिखने को आता है तो वहाँ पे आप माइक्रोसॉफ्ट और नेशनल स्किल डेवलपमेंट का कोलेबोरेशन जरूर मेंशन करिएगा, ठीक है। जो पिछले दस मंथ से इंडिया में काम कर रही हैं वैसी एक लाख वुमेन को क्या किया जाएगा और अच्छी स्किल्स प्रोवाइड कराई जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे कि which state has passed an order to provide 7.5% reservation for government school students in under graduate medical courses, कि अभी किस स्टेट ने 7.5% रिजर्वेशन देने की बात की है गवर्नमेंट स्कूल स्टूडेंट्स को लिए जो अंडर ग्रेजुएट मेडिकल कोर्सेज में है। तो आपके ऑप्शन है first Maharashtra, second Tamil Nadu, third Gujarat and option four Punjab. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो देख लेते हैं राइट आंसर। होपफुली आपने सोच लिया होगा। इसका जो राइट आंसर है आपका option B, Tamil Nadu state government ने क्या ये फैसला लिया है कि वो 7.5% रिजर्वेशन प्रोवाइड कराएगा गवर्नमेंट स्कूल स्टूडेंट्स के लिए जो अंडर ग्रेजुएट मेडिकल कोर्सेज में काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। और ये जो है ये स्टेट असेंबली में पास कर दिया गया ये बिल यूनैनिमसली, और ठीक है सभी ने मिलकर इस, इस बिल को अपना प्रोत्साहन दिया है और 15 सितंबर 2020 को इस बिल को लॉन्च कर दिया, मतलब पास कर दिया गया था। But it is yet to be become a law, अभी ये लॉ नहीं बना है, अभी लॉ बनना बाकी है। और it awaits the state government's note, इसमें स्टेट गवर्नमेंट के अभी थोड़ा सा आदेश आना, उनमें उनकी जो फाइनल जो उनका सील लगना वो अभी बाकी है, बट, अ, नाउ, अ, आफ्टर मतलब, अ, further in, in upcoming time it will definitely be pass, ठीक है, कंप्लीटली पास हो जाएगा और अच्छे तरीके से इसमें गवर्नमेंट की नोट भी मिल जाएगी, ठीक है। तो याद रखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट तमिलनाडु के बारे में जान लीजिए। तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर हैं ये एडापल्ली के पलानीस्वामी हैं, ठीक है। गवर्नर वहाँ के बनवारी लाल पुरोहित जी हैं, ठीक है। गवर्नर आपसे पूछा जाता है एसएससी और पीसीएस के एग्जाम में कभी कभी। और लोकसभा सीट की संख्या 39 है, राज्यसभा सीट की संख्या 18 है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें इसके बारे में, तो याद रखिएगा, ठीक है। तो ये थे आज के 10 इंपॉर्टेंट current affairs. होपफुली आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपका जो लाइक है, जो आपकी कमेंट है, यही मेरा मोटिवेशन है और इसी के अकॉर्डिंग ही मैं आपके लिए अच्छे अच्छे करंट अफेयर बना बना के ला सकता हूँ, ठीक है। तो चलिए अपना पूरा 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 फोर्स करिए रहेगा और पूरा अपना जितना भी हो सके उतना पूरा फुल 100% दीजिए और अच्छे तरीके से स्टडी करिए, क्योंकि आपको SSC, PCS, EPFO और आपका यूपीएससी जिस एग्ज़ाम की वेदर यू आर प्रिपेयरिंग, ठीक है, सारे एग्जाम आपको क्रैक करना है। तो चलिए, तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट current affairs. जितना भी स्कोर आया हो उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। कम आया स्कोर तो एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। और after 24 hours everybody who are watching the video, everyone has to be revise, ठीक है, सभी को रिवाइज करना पड़ेगा। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, have a good day.